हे हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? The political master में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम क्लास 11 के Political science का चैप्टर नंबर 4 यानी विधानपालिका का Part-1 करने वाले हैं। और ये पार्ट दोस्तों इंट्रोडक्शन पार्ट है और नए सिलेबस के अनुसार है, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर जो भी अपडेट आप सभी को लेकर लाई जाए, जो भी वीडियो आप सभी को लेकर लाई जाए, उसका नोटिफिकेशन आप सभी तक बिना किसी बाधा के, बिना किसी रुकावट के आसानी से पहुंच सके और आप सभी लोग जो है दोस्तों वीडियो को लाभ उठा सकें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि विधानपालिका के इस चैप्टर में हमें कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं और इसी के अकॉर्डिंग दोस्तों हमें आगे भी तैयारी करनी है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं दोस्तों, चैप्टर का नाम है विधानपालिका यानी Legislature. तो इस टॉपिक में दोस्तों सबसे पहला हमारा टॉपिक है कि विधानपालिका यानी जिसे हम लोग संसद कहते हैं। जी हाँ, विधानपालिका यानी संसद। तो जैसे आप सभी को पता है दोस्तों, सरकार के तीन प्रमुख अंग होते हैं। जी हाँ, सरकार के तीन प्रमुख अंग होते हैं, उसमें एक होती है विधानपालिका, ठीक है दोस्तों, एक होता है कार्यपालिका और एक होता है न्यायपालिका। और विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका अगर हम बात करें तो विधानपालिका इन तीनों अंगों में से सबसे महत्वपूर्ण अंग है और विधानपालिका को ही दोस्तों हम संसद के नाम से जानते हैं, राइट, यानी विधानपालिका को हम संसद के नाम से जानते हैं। तो इस टॉपिक में सबसे पहले हम दोस्तों बात करेंगे संसद क्या है। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है दोस्तों संसद किससे मिलकर बनी होती है। उसके बाद हम बात करेंगे संसद की आवश्यकता क्यों है, भारतीय संघीय व्यवस्था के बारे में बात करेंगे और लोकसभा की बात करेंगे। तो पहले इस पर हम बात करें, एक छोटा सा इंट्रोडक्शन इस सभी को दे देता हूँ मैं दोस्तों आप सभी को। तो दोस्तों जैसे आप सभी को पता है संसद, तो अगर हम संसद की बात करें दोस्तों तो संसद जो है वो भारतीय संविधान में आर्टिकल 79 में कहा गया है कि जो भारतीय संसद है वो तीन चीज़ों से मिलकर बनेगी। जी हाँ, किससे मिलकर बनेगी? तीन चीज़ों से मिलकर बनेगी। किससे? इसमें लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति शामिल होगा। जी हाँ, यानी भारतीय संसद जो है तीन चीज़ों से मिलकर बनती है, तीन तत्वों से मिलकर बनती है। इसमें लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति है। तो इन्हीं तीनों से मिलकर दोस्तों जो है संसद का निर्माण होता है। अगर हम बात करें दोस्तों जो सरकार के तीन अंग है, कार्यपालिका, विधानपालिका और न्यायपालिका, और इन तीनों अंगों में से जो है संसद यानी विधानपालिका एक महत्वपूर्ण अंग है। संसद जो है अगर हम कहते हैं इस, ये जो है, अ, राज्य की इच्छा को कानून के रूप में निर्मित करती है। कार्यपालिका तथा न्यायपालिका अपने कार्यों के लिए जो है विधानमंडल पर निर्भर करती हैं। और जो तो एक देश संसद के बिना अपना कोई भी कार्य ठीक एवं पूर्ण ढंग से नहीं कर सक-, कर सकता है। क्लियर? तो ये जो है संसद है दोस्तों, ठीक।
अब जैसे हमने कहा कि भाई संसद किससे मिलकर बनी होती है, तो हमने क्या आपको बताया कि संसद तीन तत्वों से मिलकर बनी होती है, जिसमें राष्ट्रपति शामिल है, लोकसभा शामिल है और, और राज्यसभा, यानी इन्हीं तीनों से मिलकर संसद का निर्माण होता है। तो ये भी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। हमें संसद की आवश्यकता क्यों है, यहाँ हमें जो है संसद की आवश्यकता क्यों है ये भी हम पढ़ेंगे। जैसे आप सभी को बताया कि संसद की जो आवश्यकता क्यों होती है, मैं आपको बता देता हूँ, एक छोटा सा ब्रीफ देना चाहते हैं दोस्तों। संसद की हमें आवश्यकता क्यों है, तो संसद के दोस्तों जो आवश्यकता होती है वो होती है कानून के निर्माण के लिए। किसके लिए? कानून के निर्माण के लिए। तो हम जानेंगे कानून के निर्माण के लिए संसद की आवश्यकता क्यों होती है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों संसद जो है कार्यपालिका पर नियंत्रण करती है। किस पर? कार्यपालिका पर। जी हाँ, कार्यपालिका पर जो है संसद जो है नियंत्रण करती है, ठीक है। और यानी जैसे आप सभी बताया कि मंत्रिमंडल के जो सभी सदस्य होते हैं वो संसद के सदस्य होते हैं, और मंत्रिमंडल तब तक अपने पद पर रह सकता है जब तक उसे संसद का विश्वास प्राप्त हो। और जैसे संसद का अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाता है तो मंत्रिमंडल को त्याग पत्र देना पड़ता है, और जो है इसलिए संसद जो है कार्यपालिका पर नियंत्रण भी रखती है। इसके अलावा बात करें तो संसद की आवश्यकता क्यों है, तो संसद जो है दोस्तों वित्त पर नियंत्रण, वित्त वित्त पर भी क्या करती है, नियंत्रण करती है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें कि कि, कि कार्यपालिका जो है संसद की अनुमति के बिना एक पैसा भी खर्च नहीं कर सकती, राइट। और संसद जो है प्रतिवर्ष बजट पास करती है, टैक्स लगाना, टैक्सों में संशोधन करना, करों को समाप्त करना, ये सभी संसद का कार्य, इसलिए भी हमें संसद की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार से दोस्तों संसद का न्यायिक कार्य भी है। क्या कार्य है? न्यायिक कार्य ये भी है। इसमें राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की संसद में नियुक्ति की जाती है। संविधान में संशोधन भी काम कर, कौन करता है? संसद करती है, ठीक है। चुनाव संबंधी कार्य भी संसद करती है। इसी प्रकार से विदेश नीति पर नियंत्रण भी किसका काम है? संसद का काम है। तो ये भी हम इस चैप्टर में देखेंगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाने की संभावना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे जो भारतीय संघ व्यवस्था है। जी हाँ, भारतीय संघ व्यवस्था। अगर हम बात करें संघ व्यवस्था की बात करें तो संघीय संसद की बात करें, संघ व्यवस्था की बात करें, तो जैसे आप सभी को पता है कि संविधान के अंतर्गत संघ की जो समस्त विधायी शक्ति है संसद में निहित है, और इसी वजह से हमारा जो संघीय जो जो संसद वो दोस्तों एक संघीय है और शक्तियों को बंटवारा किया गया है। इसके अलावा हम बात करेंगे जो है तो जो संसद के अभिन्न अंग जो है लोकसभा राज्यसभा की, तो लोकसभा की बात करेंगे, लोकसभा की इसमें हम बात करेंगे लोकसभा की क्या है, इस प्रकार से देख सकते हैं। जैसे हम बात करेंगे लोकसभा, तो लोकसभा क्या है, लोकसभा किससे मिलकर बनी होती है, लोकसभा के सदस्य बनने के लिए क्या आवश्यकता होती है, ये सारी चीज़ें दोस्तों जो हमें इस चैप्टर में हम करने वाले हैं। मसलन जैसे लोकसभा अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी है, तो लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या जो है दोस्तों वो 550 से पाँच सौ बावन निश्चित की गई है, ठीक है। जिसमें से दोस्तों 500 अधिक जो है 545 सदस्य है वर्तमान में, यानी पाँच सौ तिरालीस जो चुने हुए हैं, पाँच सौ तिरालीस चुने हुए और दो जो है आंग्ल भारतीय हैं, ठीक। पाँच सौ तिरालीस, पाँच सौ तिरालीस का जो राष्ट्रपति जो भारतीय जनता से चुने जाते हैं, जो जिसे हम निर्वाचित कहते हैं, जबकि दो राष्ट्रपति जो है एंग्लो भारतीय एंग्लो इंडियन ने नियुक्ति करता है। बट अब जो एंग्लो इंडियन की नियुक्ति अब नहीं की जाएगी। हम बात करेंगे कि लोकसभा के चुनाव की विधि क्या है, है ना। लोकसभा की चुनाव की विधि की बात करेंगे हम। लोकसभा की अवधि क्या होती है, जैसे हम कहा कि लोकसभा की जो अवधि दोस्तों ये एक अस्थायी सदन है तो इसकी अवधि पाँच वर्ष होती है। योग्यता क्या होनी चाहिए लोकसभा के सदस्य बनने के लिए, वह भारत का नागरिक हो और उसकी उम्र कम से कम पच्चीस वर्ष होनी चाहिए, वह संसद द्वारा निश्चित की गई अपनी योग्यता रखता हो। गणपूर्ति, अधिवेशन, अध्यक्ष, ये सारी चीज़ें हम दोस्तों हम इस चैप्टर में करने वाले हैं। लोकसभा की विधायी शक्तियाँ क्या हैं, वित्तीय शक्तियाँ क्या हैं, कार्यपालिका शक्तियाँ क्या हैं, संवैधानिक शक्तियाँ क्या हैं, न्यायिक शक्तियाँ क्या हैं, ये सारे इस चैप्टर में हम करने वाले हैं। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों हम राज्यसभा की बात करेंगे, है ना। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो भी क्या है, वह दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक हमारा इसमें है राज्यसभा। तो हम इसमें राज्यसभा के बारे में बात करेंगे। जैसे राज्यसभा दोस्तों राज्य का सदन कहा जाता है, या इसे ऊपरी ऊपरी सदन या उचला सदन कहा जाता है, क्योंकि दोस्तों राज्यसभा क्या है, ये एक स्थायी सदन है, यानी राज्यसभा का विघटन नहीं होता है। और उसके जो एक तिहाई सदस्य हैं प्रत्येक दो वर्ष बाद जो है वो बाद में नियुक्त किए जाते हैं। राज्यसभा की अवधि क्या है, हमने कहा कि राज्यसभा अवधि जो है छः वर्ष होती है। कितनी होती है दोस्तों, छः वर्ष। और इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष बाद क्या होता है, अवकाश ग्रहण करते हैं। और इस प्रकार जो है दोस्तों दो वर्ष के पश्चात जो है, कितने वर्ष के पश्चात, दो वर्ष के जो पश्चात है राज्यसभा के एक तिहाई सदस्यों का, राज्यसभा के एक तिहाई सदस्यों का क्या होता है, चुनाव होता है। रिटायर होने वाले सदस्य जो है दोस्तों दोबारा चुनाव लड़ सकते हैं और राष्ट्रपति जो है इस सदन को भी भंग नहीं कर सकता है। अधिवेशन हमने बताया कि एक वर्ष में राज्यसभा के कम से कम दो अधिवेशन होने चाहिए। और राज्यसभा की योग्यता होने के लिए बात की तो वह भारत नागरिक हो, वह तीस वर्ष की राज्यसभा की योग्यता क्या होनी चाहिए, वो तीस वर्ष कम से कम, कितनी आयु होनी चाहिए, तीस वर्ष, आयु तीस वर्ष होनी चाहिए। अब राज्यसभा की अधिकतम संख्या जो है दोस्तों दो सौ पचास हो सकती है। कितनी हो सकती है, दो सौ पचास। राज्यसभा के जो है दो सौ अड़तीस सदस्य है जो है जनता द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, यानी जिन सदस्यों जनता ने चुना है, यानी जनता के प्रतिनिधित्व उनका चुनाव होता है। दो सौ पचास में, दो सौ पचास में से दो सौ अड़तीस जो है वो जनता के प्रतिनिधि द्वारा चुने जाते हैं। बाकी बारह सदस्यों को जो है, बारह सदस्यों का चुनाव जो है दोस्तों कौन करता है, राष्ट्रपति करता है, यानी मनोनीत इन्हें करता है। ठीक, यानी अगर हम बात करें राज्यसभा की कुल सदस्य संख्या दो सौ पैंतालीस इस समय है, जिसमें से दोस्तों दो सौ तैंतीस जो है राज्यों का, किसमें दो सौ पैंतालीस, ठीक है आपको बता दूं 245 में से जो है 200 जो है 33 जो है 200 जो जो चुने गए हैं, जबकि 12 सदस्य इसमें जो है राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं दोस्तों, यानी ठीक है। इस तरह से राज्यसभा के बारे में हम बात करेंगे। राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है, अधिवेशन कैसे होते हैं, राज्यसभा की शक्तियाँ ठीक इसी प्रकार जैसे लोकसभा की बात करें अपनी विधायी शक्तियाँ, वित्तीय शक्तियाँ, कार्यपालिका पर नियंत्रण शक्तियाँ या न्यायिक शक्तियाँ, संवैधानिक शक्तियाँ, संकटकालीन शक्तियाँ, ये सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में चर्चा करें और यहाँ से हंड्रेड वन परसेंट दोस्तों क्वेश्चन आने वाला है। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों संसद की शक्तियाँ और कार्य भी चर्चा हम करेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों संसद के दोनों सदनों के बीच संबंध क्या है, यानी जो संसद के दो सदन है लोकसभा और राज्यसभा, जैसे इन दोनों का सदन क्या है, आवश्यकता क्यों पड़ी, हमें दो सदनों की आवश्यकता क्यों पड़ी, ये इस पर हम चर्चा करेंगे। संसद की विधि निर्माण की प्रक्रिया, यानी जो संसद में विधि निर्माण किया जाता है दोस्तों, कानून निर्माण किया जाता है, उस प्रक्रिया का भी हम अध्यक्ष या हम कह सकते हैं इसका हम अध्ययन करेंगे। अब संसद की जो विधि निर्माण करने की प्रक्रिया, जैसे एग्जाम्पल के लिए कई वा, कितने वाचन, तीन वाचन होते हैं। इस एक को हम प्रथम वाचन कहते हैं, क्या कहते हैं, प्रथम वाचन। दूसरा वाचन दोस्तों जो है क्या कहलाता है, द्वितीय वाचन, उसे हम कहते हैं द्वितीय वाचन, द्वितीय वाचन। तीसरा तृतीय वाचन। तो तीन वाचन होते हैं। पहले वाचन में क्या होता है, साधारण जो बिल होता है संसद की किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है, और जो भी सदस्य दोस्तों कोई बिल पेश करना चाहता हो उसे एक महीने पहले इस आशय की सूचना सदन के अध्यक्ष को देनी पड़ती है कि वह बिल पेश करने वाला है। दूसरे वाचन में क्या होता है दोस्तों, इस वाचन में, द्वितीय वाचन में क्या होता है, इसमें बिल की पुनर्स्थापना के बाद द्वितीय वाचन की जो प्रक्रिया प्रारंभ होती है, और दूसरे चरण में बिल के संबंध में प्राप्त जो विचार होते हैं, उनको जो सुझाव होते हैं, उन्हें संक्षिप्त रूप से सदन के सदस्यों के बीच प्रस्तुत किया जाता है। ठीक इसके बाद दोस्तों, उसके बाद क्या समिति अपनी व्यवस्था करती है, फिर प्रतिवेदन होता है, एंड then बाद में क्या होता है, तीसरा वाचन। तीसरे वाचन में क्या होता है, इस जो संसद की जो होता है उस पर क्या करती है, प्रवर समिति की रिपोर्ट पर विचार करने के पश्चात जो है बिल के तीसरे वाचन के लिए तिथि निश्चित कर दी जाती थी या है कर दी जाती है। और तीसरा जो वाचन है दोस्तों, किसी भी आ, किसी बिल की सदन में अंतिम अवस्था होती है, यानी ये फाइनल अवस्था होती है, फिर बाद में अंततः ये राष्ट्रपति की इस पर स्वीकृति होती है। ठीक है, ये भी हम करेंगे, पढ़ेंगे। नेक्स्ट दोस्तों हम पढ़ेंगे कि संसदीय समितियाँ कौन कौन सी संसदीय समितियाँ प्रमुख है, क्योंकि संसदीय समितियों से भी क्वेश्चन दोस्तों पूछा जा सकता है। तो कौन सी समितियाँ होती है संसद की, कौन कौन सी समितियाँ हैं। जैसे अगर हम संसद की दोस्तों प्रमुख समितियों की बात करें, जैसे अगर हम सामान्य समिति की बात करें, संसद की दो समितियाँ कैसी होती है, एक होती है सामान्य समितियाँ। तो सामान्य समितियाँ कौन होती हैं, सामान्य समितियों की अगर हम बात करें दोस्तों तो इसमें आपकी होती हैं जो सदन के संगठन और शक्तियों से संबंधित होती हैं, यानी जो सदन के संगठन और शक्तियों से संबंधित होती हैं उन्हें हम सामान्य समितियाँ कहते हैं। इसमें इसमें अगर हम बात करें जैसे कार्य संबंधी सलाहकार समिति, और नियम समिति, विशेषाधिकार समिति, याचिका समिति और सदस्य अनुपस्थित समिति, सरकारी आश्वासन समिति शामिल होती हैं। दूसरी समिति कौन सी होती हैं? वो होती हैं दोस्तों विधायनी समितियाँ। विधायी समितियाँ वो समितियाँ होती हैं जो सदन के कानून निर्माण में सहायता करती हैं। विधायी समितियाँ, दूसरी क्या होती है? विधायी समितियाँ, या आप इसे विधायिनी समितियाँ भी कह सकती हैं। विधायिनी समितियाँ यानी वो समितियाँ जो सदन के कानून निर्माण में सहायता करती हैं। और इस श्रेणी में जो कौन कौन सी होती हैं, इसमें प्रवर समितियाँ यानी सिलेक्ट कमेटी, निजी सदस्य बिल समिति, committee of private member of bill and resolutions, ये होती हैं। फिर वित्तीय समितियाँ होती हैं जिसमें दोस्तों कौन कौन सी शामिल होती है, इसमें सार्वजनिक लेख सम, लेखा समिति होती है, राइट। इसी प्रकार से कुछ संयुक्त समितियाँ होती हैं और ये समितियाँ संसद के दोनों सदनों से संबंध रखती हैं। अब इसमें संसद के वेतन भत्ते संबंधित संयुक्त समिति होती है, ज्वाइंट समिति होती है, ये समितियाँ होती हैं। ठीक इसी प्रकार से लोक लेखा समिति होती है, सामान्य समिति होती है, कई प्रकार की समितियाँ होती हैं जिस पर इसमें हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। इसके अलावा जो हमारा टॉपिक है वह राष्ट्रपति। जी हाँ, जैसे आप सभी को पता है कि भाई राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग होता है। जी हाँ, राष्ट्रपति संसद का एक आवश्यक अंग है या अभिन्न अंग है, क्योंकि जो संसद बनती है दोस्तों राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनती है। क्योंकि अब राष्ट्रपति चूँकि संसद का एक अटूट अंग है और राष्ट्रपति दोस्तों जो है संसद के दोनों सदनों का अधिवेशन बुला सकता है, अधिवेशन का समय बढ़ा सकता है अथवा उसका घटा भी सकता है और लोकसभा को विघटित भी कर सकता है। और दोनों सदनों द्वारा पास किए गए कोई भी विधेयक हो तब तक कानून बन नहीं सकता जब तक कि इस पर राष्ट्रपति का हस्ताक्षर ना हो जाए। तो इस प्रकार से दोस्तों ये राष्ट्रपति पर भी हम चर्चा करेंगे। ठीक है, राष्ट्रपति को जो है अध्यादेश जारी करने का भी अधिकार है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों इस चैप्टर में हम करने वाले हैं और ये एक इंट्रोडक्शन वीडियो जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा मदद मिलने वाली है आने वाले पार्ट्स में दोस्तों, क्योंकि जब हम चैप्टर करेंगे तो आपको ये इंपॉर्टेंट टॉपिक पता होगा और आप आसानी से उसे समझ सकते हैं। साथ ही साथ जो कुछ एक्स्ट्रा जैसे टॉपिक ऐसे हम बात करेंगे ध्यान आकर्षण प्रस्ताव। किस पर बात करेंगे? ध्यान आकर्षण प्रस्ताव पर। ठीक है, ध्यान आकर्षण प्रस्ताव यहाँ से भी छोटे दो नंबर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, है ना। ये क्या होता है? यदि सदन का कोई भी सदस्य सदन का किसी महत्वपूर्ण घटना को ध्यान आकर्षित करना चाहता है तो वह ध्यान आकर्षण प्रस्ताव लाता है। ठीक है, इसी प्रकार से हम बात करेंगे दोस्तों जो कुछ चीज़ें होती है जैसे शून्यकाल क्या होता है या प्रश्न काल क्या होता है, तो इन सभी पर भी हम दोस्तों चर्चा करने वाले होते हैं। और राज्यसभा धन बिल को कितने समय तक रोक सकती है, लोकसभा कितने समय तक, जो है राष्ट्रपति किसी बिल को कितने समय तक रोक सकता है, तो इन सभी चीज़ों पर हम चर्चा करेंगे। लोकसभा का प्रथम स्पीकर कौन था, राज्यसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन था, ये सारी चीज़ें दोस्तों इस चैप्टर में हम करने वाले हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, एक प्रकार का इंट्रोडक्शन था। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए, क्योंकि एक लाइक एक कमेंट जो है हमें दोस्तों और ज़्यादा प्रोत्साहन देता है आप सभी के लिए काम करने के लिए। और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सभी सहपाठियों में, सभी छात्रों के साथ, ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। और द द political master को जरूर सब्सक्राइब करिए दोस्तों, क्योंकि ये एकमात्र चैनल है जहां पर आपको सटीक और अच्छी Political science, राजनीति विज्ञान पढ़ाया जाएगा। आप देख सकते हैं कि फर्स्ट टर्म का जो भी क्वेश्चन आया था दोस्तों, जो मैंने बताया था 99% क्या दोस्तों 100% क्वेश्चन वहीं से पूछे गए हैं। तो प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए और इस वीडियो का लाभ उठाइए। आज के लिए बस इतना ही। अगर इस वीडियो से कोई भी दोस्तों क्वेरीज हो, कोई भी आपको प्रश्न पूछा तो हमें कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं thepoliticalmaster। टेलीग्राम पर हमारा चैनल द, द नॉलेज टेबल, उसका लिंक भी को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी हमें फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।